हाई फ्रेंज वेलकम टूसानाज माल्टी कुजिन फूड अब सभी के साथ एक बहुत ही एजी और सिंपल हेल्दी रेसिपी सेयर करूंगी सॉल्टी फ्रेंच डोस्ट इस रेसिपी को आप बेक्फस्ट में भी बाना सकते हो और बच्चों को टीपिन में भी आप देशाते हो इसे बनना बहुत ही इजी है बहुत ही फटा-फटे बान जाती है और बहुत ही टेस्टी होती है आईँ होप आप सभी को पसंद आएगी प प्रेंच टोस्ट बनाने के लिए यहांने ब्राउन ब्रेड को ट्रियंगल सेप में काट लिया है आप हुआइड प्रेड भी ले सकते हो इसके आलवा हम चौप के हवा हरी मीर चिलिया है धनिया पत्तल या है अंडा लिया है और नमक लेंगे प्लेट में अंडा तोड़के ल अब अंडे के ऊपर 1.5 cup fresh milk एड़ करेंगे नामा करेंगे 1.4 टीस्पून या स्वाध अनुसर कुटी फ्रेस काली मीर्च एड़ करेंगे 1.5 टीस्पून या स्वाध अनुसर आप चौपकी आवा हरी मीर्च और धनिया पत्ते आड़ कर देंगे अब सब कुछ बहुत ही अच पैन में थोड़ा सा ओलीव एल करम करेंगे आप ओलीव और रिफाइंड और बार्टर या घी कुछ भी यूज कर सकते हो आप एक एक करके ब्रेट स्लाइस लेंगे और अंडे की मिक्स्चर के अंदर बहुत ही अच्छे से डीप करेंगे दोनों तरफ डीप करके पैन में द झाल पैसी अप और यृज तो आप घ्यसका फ्लेम लू टू मीडियम कर देंगे और लू to मीडियम में इसे गोल्डeनाट करके और पिए कर लेंगे जाब बाटम साइड गोल्डeन ब्राउन हो जाएगा तब इसे फिलिप करेंगे और दूसरा साइड सेम गोल्डें ब्राउन करके फ्राइ कर लेंगे तो आप इसे फिलिप कर देंगे तो देखिए ऐसे गोल्डें ब्राउन करनी है आप दूसरी तरह भी ऐसे ब्राउन करके फ्राइ कर लेंगे अब अच्छे से फ्राइ हो चुकिए अच्छे से फ्राइ हो चुकिए आप इसे प्लेट में निकल लेंगे कवरेट भी सेम प्राइस में कर लेंगे आप सॉल्टेट फ्रेंच टोस्ट को गरम-गरम सार्प कर देंगे आप इस फ्रेंच टोस्ट को टॉमेटा केचप के सार्प कर सकते हो बहुत ही टेस्टी लगती है अगर आप बच्चों को लिए बाना रहे हो तो बच्चा स्पाइस नहीं पसंद करती है तो आप ग्रीन चीली को आवेड कर सकते हो बच्चों के लिए रूटे राओं बान से नहीं के लिए अगर अब आपको अगर आपको आज की मेरी रेचिप आखी लगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और फ्लीज मेरी चैनल को सब्सक्रेब करना ना भूलें और अपनास्त जोरो शेयर करें. थेंक्स पर वाचिंग.